नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि neorelax a tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, neorelax a tablet को कैसे लेना चाहिए और neorelax a tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि neorelax a tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। नियोरिलैक्स ए एक ब्रांड नेम है। neorelax a tablet के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है। neorelax a tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन एसिक्लोफेनेक और थियोकोल्चिकोसाइड होता है। एसिक्लोफेनेक शरीर में दर्द और सूजन को कम करता है और थियोकोल्चिकोसाइड शरीर की मांसपेशियों को रिलैक्स करता है और शरीर की मांसपेशियों की जकड़न और मांसपेशियों की ऐंठन को कम करता है। neorelax a tablet का उपयोग मांसपेशियों के दर्द के इलाज में किया जाता है, जैसे कमर में दर्द होने पर, गर्दन में दर्द होने पर, पैरों व हाथों की मांसपेशियों में दर्द होने पर neorelax a tablet का उपयोग किया जाता है। neorelax a tablet शरीर की मांसपेशियों की ऐंठन, मांसपेशियों की जकड़न और मांसपेशियों के दर्द से राहत दिलाती है। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज़्यादातर व्यक्तियों में neorelax a tablet की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में neorelax a tablet की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे बदहजमी होना, पेट में दर्द होना, पेट में जलन होना, कब्ज होना, उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, त्वचा पर खुजली होना, त्वचा पर रैशेस होना, भूख कम होना, दस्त होना और लिवर एंजाइम बढ़ सकते हैं। ज़्यादा लंबे समय तक neorelax a tablet को लेने से किडनी व लिवर डैमेज हो सकते हैं और शरीर में खून की कमी हो सकती है। अब हम डिस्कस करेंगे कि neorelax a tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। neorelax a tablet को खाना खाने के बाद लेना रिकमेंडेड होता है। आमतौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज़्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर नियोरिलैक्स ए चार एम जी यानी सौ प्लस चार एम जी टैबलेट को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं, लेकिन दर्द की गंभीरता ज़्यादा होने पर डॉक्टर neorelax A 8 mg यानी सौ प्लस आठ एम जी टैबलेट को भी दिन में दो बार लेने की सलाह दे सकते हैं और neorelax a tablet को पाँच दिन तक लगातार लेने की सलाह दे सकते हैं। neorelax a tablet को लगातार सात दिन से अधिक लेना रिकमेंडेड नहीं होता है। neorelax a tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको neorelax a tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए।
दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि neorelax a tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। 16 साल से कम उम्र के बच्चों को neorelax a tablet को देना रिकमेंडेड नहीं है। neorelax a tablet की वजह से दस्त होने पर neorelax a tablet को डॉक्टर से सलाह लेकर तुरंत ही बंद कर देना चाहिए। पेट में अल्सर होने पर, पेट या आंतों में ब्लीडिंग की समस्या होने पर, किडनी, लिवर या दिल से संबंधित कोई गंभीर बीमारी होने पर neorelax a tablet को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है। इसलिए इन कंडीशंस में डॉक्टर की सलाह के बिना neorelax a tablet को नहीं लेना चाहिए। neorelax a tablet मां के गर्भ में पल रहे बच्चे को नुकसान पहुंचा सकती है और स्तनपान करा रही महिलाओं में neorelax a tablet मां के दूध के जरिए बच्चे तक पहुंच सकती है और दूध पीने वाले बच्चे में साइड इफेक्ट्स पैदा कर सकती है। इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए neorelax a tablet का सेवन करना सुरक्षित व रिकमेंडेड नहीं है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका neorelax a tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।